नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे खास प्रोग्राम Khel Adda में, जहां हम आपको खिलाड़ी से लेकर मैदान तक की हर छोटी बड़ी खबरों से रूबरू कराते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं Khel Adda में खबरों की, और आज की सबसे बड़ी खबर है वो हम आपको बताएंगे। दरअसल केंद्र की मोदी सरकार ने राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदल दिया है। सरकार ने इसे हॉकी के जादूगर कहे जाने वाले मेजर ध्यानचंद के नाम पर रखने का फैसला किया है। प्रधानमंत्री मोदी ने शुक्रवार को ट्वीट कर इसकी जानकारी दी। पीएम मोदी ने ट्वीट में लिखा, देश को गर्वित कर देने वाले पलों के बीच अनेक देशवासियों का यह आग्रह भी सामने आया कि खेल रत्न पुरस्कार का नाम मेजर ध्यानचंद जी को समर्पित किया जाए। लोगों की भावनाओं को देखते हुए इसका नाम अब मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार किया जा रहा है। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा है कि टोक्यो ओलंपिक में भारतीय पुरुष और महिला हॉकी टीमों के प्रदर्शन ने पूरे देश को रोमांचित किया। उन्होंने कहा कि अब हॉकी में लोगों की दिलचस्पी बढ़ रही है, जो आने वाले समय के लिए सकारात्मक संकेत है। खेल रत्न सम्मान के तहत 25 लाख रुपए नगद पुरस्कार दिया जाता है। हॉकी के जादूगर कहे जाने वाले मेजर ध्यानचंद का हॉकी में अविश्वसनीय योगदान रहा है। उन्होंने अपने आखिरी ओलंपिक में कुल 13 गोल दागे थे। इस तरह एडवर्टम, लॉस एंजलिस और बर्लिन ओलंपिक को मिलाकर ध्यानचंद ने कुल 39 गोल किए, जिससे उनके बेहतरीन प्रदर्शन का पता चलता है। उनके जन्मदिन 29 अगस्त को भारत के राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसी दिन हर साल खेल में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए सर्वोच्च खेल सम्मान खेल रत्न के अलावा अर्जुन और द्रोणाचार्य पुरस्कार दिए जाते हैं। इस अवार्ड की शुरुआत 1991 से 92 में की गई थी। ध्यानचंद की उपलब्धियों का सफर भारतीय खेल इतिहास को गौरवान्वित करता है। लगातार 3 ओलंपिक में भारत को हॉकी का स्वर्ण पदक दिलाने वाले ध्यानचंद के जीवन का हर कोई कायल है। टोक्यो ओलंपिक में महिला और पुरुष हॉकी टीम के ऐतिहासिक प्रदर्शन के बाद देश में एक बार फिर लोग हॉकी को प्यार देने लगे हैं। पुरुष टीम जहां 41 साल बाद पदक जीतने में सफल रही, तो महिला टीम पहली बार ओलंपिक के सेमीफाइनल में पहुंची। पुरुष टीम ने आखिरी बार 1980 के मॉस्को ओलंपिक में मेडल जीता था, तब उसने गोल्ड मेडल पर कब्जा किया था। यानी ये कहा जा सकता है कि वाकई हॉकी में देश की भी दिलचस्पी बढ़ रही है, साथ ही साथ एक बार फिर से हॉकी का जो खेल है वो युवाओं को बेहद प्रेरित कर रहा है, इसके साथ ही बच्चों को भी प्रेरित कर रहा है।
भारत की महिला हॉकी टीम ने टोक्यो ओलंपिक में शानदार प्रदर्शन किया। उन्होंने पहली बार ओलंपिक के सेमीफाइनल में जगह बनाई। हालांकि सेमीफाइनल में भारत को अर्जेंटीना और उसके बाद ब्रॉन्ज मेडल मैच में ग्रेट ब्रिटेन के हाथों हार का सामना करना पड़ा। ओलंपिक मेडल चूकने के बाद टीम इंडिया के प्लेयर्स मैदान पर ही फूट फूट कर रोने लगे। सविता पूनिया, वंदना कटारिया, कप्तान रानी रामपाल और नेहा गोयल समेत तमाम खिलाड़ी मैदान पर इमोशनल नजर आए। इन सभी खिलाड़ियों ने पूरे टूर्नामेंट में गजब का प्रदर्शन किया था। ब्रिटेन के खिलाड़ियों ने टीम इंडिया के प्रदर्शन की तारीफ की और भारतीय खिलाड़ियों को सम्मान भी दिया। उन्होंने भारतीय खिलाड़ियों के सम्मान में खड़े होकर तालियां बजाई हैं। चलिए आपको ग्राफिक्स के जरिए समझाते हैं कि क्या कुछ हुआ इस रोमांचक मुकाबले के दौरान। ब्रिटेन के खिलाड़ियों ने भारतीय खिलाड़ियों के सम्मान में ताली बजाई। टीम इंडिया ने अपनी रैंक से कहीं ऊपर ब्रिटेन की टीम को कड़ी टक्कर दी। मैच से पहले ब्रिटेन और भारत के खिलाड़ियों ने कुछ यूं एक दूसरे को सम्मान दिया। तस्वीरें भी आप देख सकते हैं ग्राफिक्स के माध्यम से। भारत के लिए गुरजीत कौर ने पेनल्टी कॉर्नर पर ड्रैग फ्लिक से 2 गोल दागे। उन्होंने नॉकआउट के 3 मैचों में 4 गोल दागे। भारत की स्टार फॉरवर्ड वंदना कटारिया ने ओलंपिक में कुल 4 गोल दागे हैं। ब्रिटेन की गोलकीपर मेडलिन क्लेयर भारत की नेहा गोयल को सांत्वना देते हुए नजर आई। ये वाकई भावुकता का पल था। मैच के बाद भारतीय गोलकीपर सविता पूनिया फूट फूट कर रोने लगी। उन्होंने ब्रिटेन के खिलाफ कुल 7 सेव किए, इसमें 6 काउंटर अटैक और 1 पेनल्टी कॉर्नर बचाया। इंग्लैंड के खिलाड़ी गोलकीपर पूनिया को सांत्वना देने पहुंची। कुछ ब्रिटिश प्लेयर्स जीत का जश्न छोड़कर भारतीय खिलाड़ियों से बात कर रही थी, तो वहीं इंग्लिश प्लेयर्स ने थपथपाई गुरजीत की भी पीठ। ये देखिए आप, ये वाकई भावुकता का पल था। इंग्लैंड के प्लेयर्स ने भारतीय कप्तान रानी रामपाल, नवनीत और निशा की तारीफ की। मैच के बाद टीम हार के दुख में डूबी नजर आई। हर आंखों में आंसू थे, लेकिन देश गर्व से झूम रहा था। इमोशनल रानी रामपाल से बात करती इंग्लिश प्लेयर। भारतीय महिला टीम पहली बार ओलंपिक में ब्रॉन्ज मेडल का मुकाबला खेली। भारतीय हॉकी को 1980 से ओलंपिक में शामिल किया गया था। भारतीय महिला टीम ने तीसरी बार ओलंपिक के लिए क्वालिफाई किया। कोचिंग स्टाफ भारतीय खिलाड़ियों को सांत्वना देते हुए भारत ने पूरे टूर्नामेंट में शानदार प्रदर्शन किया। टीम इंडिया के कोच मरीजन भारतीय खिलाड़ियों को समझाते हुए पीएम मोदी ने भी टीम की जमकर तारीफ की और पीएम मोदी ने आज महिला टीम से भी फोन पर बात की।
तो भावुकता की तस्वीरें तो आपने देखी, इसके साथ ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी भारतीय महिला हॉकी टीम के खिलाड़ियों से फोन पर बात की। इस दौरान सभी खिलाड़ी भावुक नजर आए। प्रधानमंत्री मोदी ने महिला खिलाड़ियों से कहा कि पूरे देश को आप पर गर्व है। इसके साथ ही प्रधानमंत्री मोदी ने टीम की कप्तान रानी रामपाल से नवनीत की आंख पर आई चोट को लेकर पूछा, जिस पर रानी रामपाल ने कहा कि नवनीत की आंख के पास चोट लग गई थी, जिसके बाद 4 टाके लगे हैं। इस पर प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि पूरे देश बेटियों के लिए आप सभी प्रेरणा है। वहीं टीम के खिलाड़ियों को रोते हुए सुनने पर प्रधानमंत्री ने कहा कि आप लोग रोना बंद कर दीजिए, निराश होने की जरूरत नहीं है। आप लोगों की वजह से कई सालों बाद एक बार फिर विश्व पटल पर भारत हॉकी की पहचान बन सकी है। आखिर में प्रधानमंत्री ने टीम के कोच शोर्दे मरीन को भी बधाई दी है और यह वीडियो आपके सामने है जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी टीम से बात कर रहे थे और उनके कोच भी उनके साथ ही मौजूद थे। चेहरे लटके हुए थे लेकिन मन में उत्साह देश के जरूर नजर आ रहा था।
देखिए, आप सब लोग बहुत बढ़िया खेले हैं। आपने इतना पसीना बहाया, इतना पसीना बहाया, पिछले 5-6 साल से सब कुछ छोड़ छाड़ करके आप इसी में एक साधना कर रहे थे। आपका पसीना पदक नहीं ला सका।
लेकिन आपका पसीना आज देश की करोड़ों बेटियों की प्रेरणा बन गया है। और मैं टीम के सभी साथियों को और आपके कोच को सबको बधाई देता हूं।
Thank you sir, thanks a lot, आपने इतना इनकरेज किया हमारी टीम को, so thank you so much.
और निराश बिल्कुल नहीं होना है। अच्छा, मैं देख रहा था नवनीत की आंख पर कुछ चोट आई है।
हाँ जी, कल उसको चोट आई थी, उसको 4 स्टिचेस लगे हैं। तो
अरे बाप रे, मैं देख रहा था उसको काफी, अभी ठीक है, उसकी आंख को तो कोई तकलीफ नहीं हुई है ना? और वंदना वगैरह सब बहुत बढ़िया किए आपने। और सलीमा के तो सबको लगा है कि भाई सलीमा तो बहुत कमाल कर देती। हाँ, आप लोग देख, आप
sir thank you so much, आपने इतना सपोर्ट किया।
लोग रोना बंद कीजिए, मेरे तक आवाज आ रही है। देखिए, देश आज आपका पर गर्व कर रहा है, बिल्कुल निराश नहीं होना है। और कितने दशकों के बाद हॉकी भारत की पहचान फिर से एक बार पुनर्जीवित हो रही है, आपके लोगों की मेहनत से हो रही है।
देखो बेटे जी, ऐसे निराश नहीं होते, आपने बहुत कुछ किया है।
Thank you very much, sir. Thank you for your words. And the girls are very emotional at the moment. And I think there will be.
You have also tried your level best, and I can see that how you are.
तो प्रधानमंत्री से बातचीत के बाद टीम के सदस्यों की भावुक तस्वीरें आपने देखी। बता दें कि प्रधानमंत्री ने इससे पहले पुरुष हॉकी टीम के खिलाड़ियों से भी मैच जीतने के बाद बात की थी और उन्हें बधाई दी थी। टोक्यो में जारी ओलंपिक में हिंदुस्तान को इतिहास रचने का मौका मिला था। महिला हॉकी टीम की सेमीफाइनल में अर्जेंटीना के साथ भिड़ंत हुई, लेकिन भारतीय महिला हॉकी टीम सेमीफाइनल में अर्जेंटीना से 2-1 से हार गई। टीम ने इस मैच में अच्छा प्रदर्शन किया, लेकिन जीत हासिल नहीं कर सकी। इस ओलंपिक में भारतीय टीम ने सेमीफाइनल में जगह बनाकर इतिहास रच डाला है। लेकिन आज हम आपको बताएंगे कि भारत की टीम की बेटियों के बारे में, जिन्होंने इतिहास रचा, वो कैसे इस बुलंदियों तक पहुंची है और कैसे उन्होंने कड़ी मेहनत की है।
टोक्यो ओलंपिक में भारतीय टीम काफी अच्छा प्रदर्शन कर रही है। क्वार्टर फाइनल मुकाबले में भारतीय टीम ने सबसे बड़ा उलटफेर करते हुए ऑस्ट्रेलिया को मात दी और सेमीफाइनल में अपनी जगह बना ली। सेमीफाइनल में पहुंचते ही महिला हॉकी टीम ने इतिहास रच दिया। हालांकि ऐसा पहली बार होगा कि महिला हॉकी टीम के खाते में ओलंपिक का गोल्ड या फिर सिल्वर मेडल होगा। भारत की ये 16 बेटियां रच रही हैं इतिहास। रानी रामपाल। टीम इंडिया के कप्तान रानी रामपाल हरियाणा के शाहबाद से आती हैं। 26 साल की रानी फॉरवर्ड पोजीशन पर खेलती हैं और देश की उम्मीदों का भार उन पर ही टिका हुआ है। एक दशक से ज्यादा से हॉकी खेल रही Rani junior world cup, Asian cup में अपना जलवा दिखा चुकी हैं। नेहा गोयल। हरियाणा के सोनीपत की रहने वाली नेहा मिडफील्डर पोजीशन पर खेलती हैं। 24 साल की नेहा ने कभी साइकिल फैक्ट्री में काम किया है और अब उनके पास देश के लिए सोना जीतने का मौका है। निक्की प्रधान। 27 साल की निक्की झारखंड के हैसल से आती हैं और टीम के महत्वपूर्ण डिफेंडर में से एक हैं। निक्की इससे पहले रियो ओलंपिक में भी हिस्सा ले चुकी हैं। निशा वारसी। हरियाणा के सोनीपत की निशा भारतीय टीम की मिडफील्डर हैं, जिन्होंने 2 साल पहले ही डेब्यू किया था। 2018 में टीम में शामिल होने के बाद से ही निशा टीम की महत्वपूर्ण खिलाड़ी हैं। लालरे मिसियामी। मिजोरम की रहने वाली लालरे मिसियामी सिर्फ 21 साल की उम्र में देश की उम्मीदों का भार उठा रही हैं। फॉरवर्ड पोजीशन पर खेलने वाली ये खिलाड़ी शुरुआत में सिर्फ साइन भाषा में बात करती थी, क्योंकि जब वो टीम में आई थी तो उन्हें हिंदी और अंग्रेजी नहीं आती थी।
और लालरे सेमियामी अपने राज्य से ओलंपिक खेलने वाली पहली प्लेयर बनी हैं। सुशीला चानू, मणिपुर के इम्फाल से आने वाली टीम इंडिया की मिडफील्डर सुशीला टीम की सबसे सीनियर प्लेयर में से एक हैं। सुशीला टीम की कप्तान भी रह चुकी है और रियो ओलंपिक में उन्होंने टीम की अगुवाई की थी। दीप एक्का, उड़ीसा से आने वाली दीप 27 साल की हैं और टीम इंडिया में डिफेंडर की भूमिका में हैं। एक्का पहले गोलकीपर बनना चाहती थी, लेकिन बाद में उन्होंने डिफेंडर की भूमिका चुनी। दीप का ये दूसरा ओलंपिक है। सलीमा तेते, झारखंड की सलीमा भारतीय टीम में मिडफील्डर हैं और नक्सली इलाके से आने वाली सलीमा की शुरुआत काफी मुश्किल भरी रही। खेत में काम कर पैसा कमाने के बाद वो हॉकी स्टिक जीत पाई थी। उदिता दुहान, हरियाणा के हिसार की उदिता जो टीम में डिफेंडर की भूमिका में है, हर किसी की निगाहें उन्हीं पर टिकी हुई हैं। उन्होंने पहले अपने पिता की तरह हैंडबॉल खेलने से शुरुआत की और बाद में हॉकी की ओर आई। वंदना कटारिया, uttar pradesh की वंदना ने इस ओलंपिक में शानदार गेम खेला है। वंदना की हैट्रिक के दम पर ही टीम यहां तक पहुंची है। फॉरवर्ड पोजीशन पर खेलने वाली वंदना पर देश की निगाहें हैं। नवनीत कौर, हॉकी के गढ़ शाहाबाद से आने वाली नवनीत उन खिलाड़ियों में से शामिल हैं जिन्होंने रियो ओलंपिक में हिस्सा लिया था। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ मुकाबले में नवनीत ने शानदार खेल दिखाया था। मोनिका मलिक, हरियाणा से ही आने वाली मोनिका टीम इंडिया की मिडफील्डर हैं। मोनिका के पिता चंडीगढ़ पुलिस में ASI हैं और मोनू के नाम से मशहूर मोनिका टीम इंडिया की ओर से एशियन गेम्स में खेल चुकी हैं। गुरजीत कौर, पंजाब के अमृतसर से आने वाली गुरजीत ने भी ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ एकमात्र गोल किया था, जिसने सेमीफाइनल का टिकट पक्का किया। कभी कबड्डी खेलने वाली गुरजीत ने हॉस्टल के दिनों में हॉकी स्टिक थामी थी। शर्मिला देवी, फॉरवर्ड पोजीशन पर खेलने वाली 19 साल की शर्मिला ने 2019 में अपना डेब्यू किया था। अमेरिका को हराने में शर्मिला की अहम भूमिका रही थी, तभी से ही वो हर किसी की नजरों में है। नवजोत कौर, कुरुक्षेत्र की नवजोत के पिता मैकेनिक थे, लेकिन उनकी बेटी अब टोक्यो ओलंपिक में अपने देश का नाम रोशन कर रही है। मिडफील्डर के तौर पर खेलने वाली नवजोत रियो ओलंपिक में खेल चुकी हैं। सविता पुनिया, टीम इंडिया की दीवार सविता को देश में कौन नहीं जानता। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 9 पेनल्टी कॉर्नर को जिस तरह सविता ने बचाया, उससे वो देश में हीरो बन गई। हरियाणा की रहने वाली सविता टीम इंडिया की वाइस कैप्टन है।
इस ओलंपिक में भारत की टीम की शुरुआत काफी अच्छी नहीं हो पाई थी। पहले मैच में नीदरलैंड ने टीम India को 5-1 से मात दी, फिर जर्मनी ने 2-0 से टीम को हराया। ग्रेट ब्रिटेन ने टीम India को 4-1 पटकनी दी, लेकिन इसके बाद भी टीम India की किस्मत पलट गई और पहले महिला हॉकी टीम ने आयरलैंड को 1-0 से मात दी थी और उसके बाद आयरलैंड अपने एक अन्य मैच में हार गई। इसी की वजह से भारतीय टीम की एंट्री क्वार्टर फाइनल में हो गई, लेकिन क्वार्टर फाइनल में टॉप रैंकिंग वाली टीम ऑस्ट्रेलिया को भारत की बेटियों ने हरा दिया। भारत ने ऑस्ट्रेलिया को 1-0 से मात दी और दुनिया को चौंका दिया। Bureau report, News World India.
Tokyo Olympic में भारत के खिलाड़ियों ने ऐतिहासिक प्रदर्शन किया है। 5 मेडल जीतकर भारत ओलंपिक में अपना दूसरा सबसे अच्छा प्रदर्शन कर चुका है और अगले कुछ घंटे में सर्वश्रेष्ठ भी हो सकता है। भारत का अब तक का सबसे अच्छा प्रदर्शन लंदन ओलंपिक 2012 में रहा है, जहां उसने 6 मेडल अपने नाम किए थे। टोक्यो ओलंपिक में भारत के खाते में और पदकों की जुड़ने की उम्मीदें बनी हुई है, क्योंकि रेसलर बजरंग पूनिया पुरुषों के फ्री स्टाइल 65 किलो भार वर्ग के सेमीफाइनल में पहुंच चुके हैं, लेकिन वहां पर उन्होंने हार का सामना किया है। अब वो ब्रॉन्ज के लिए खेलेंगे, तो ऐसे में जानकारी ये मिल रही है कि हो सकता है कि एक और मॉडल, चाहे वो ब्रॉन्ज ही क्यों ना हो, वो भारत की झोली में गिर सकता है। वहीं गोल्फर अदिति अशोक महिलाओं के व्यक्तिगत स्ट्रोक प्ले के तीसरे दौर के बाद दूसरे स्थान पर है। अदिति के पास गोल्ड मेडल जीतने का बेहतरीन मौका है। अगर खराब मौसम के कारण शनिवार यानी कि 7 अगस्त को चौथा और फाइनल राउंड नहीं होता तो अदिति को सिल्वर मेडल मिल सकता है। अगर ये तीनों खिलाड़ी पदक हासिल कर लेते हैं तो भारत के खाते में 8 मेडल हो जाएंगे, जो उसका ओलंपिक के इतिहास में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन होगा। टोक्यो में जारी खेलों के महाकुंभ के पहले ही दिन भारत ने पदक के साथ खाता खोला और वेट लिफ्टर मीराबाई चानू ने सिल्वर मेडल जीतकर भारत को पहला पदक दिलाया था। इसके बाद बैडमिंटन में पीवी सिंधु ने कांस्य पदक पर कब्जा किया। स्टार बॉक्सर लवलीना ने टोक्यो ओलंपिक में यादगार प्रदर्शन करते हुए कांस्य पदक अपने नाम किया। उन्होंने करीब 70 किलो वेट वेटर कैटेगरी के सेमीफाइनल में तुर्की की वर्ल्ड नंबर मुक्केबाज बुनेनाज से 0-5 से शिकस्त मिली। इसी के साथ लवलीना ओलंपिक मुक्केबाजी इवेंट में पदक जीतने वाली तीसरी भारतीय बॉक्सर बन गई। भारत को इस ओलंपिक में दूसरा सिल्वर मेडल पहलवान रवि दहिया ने दिलाया, जो कि कल ही दिलाया है। रवि ने 57 किलो फ्री स्टाइल वर्ग में ये पदक हासिल किया। उन्हें फाइनल में दूसरी वरीय रूस ओलंपिक समिति के पहलवान जावुर ने 4-7 से मात दी थी। रवि कुमार दहिया ओलंपिक में सिल्वर मेडल जीतने वाले भारत के दूसरे पहलवान हैं। रवि से पहले सुशील कुमार ने 2012 के ओलंपिक में सिल्वर मेडल जीता था। टोक्यो ओलंपिक में भारत की पुरुष हॉकी टीम ने भी कमाल किया। उसे 4 दशक का सूखा खत्म करते हुए कांस्य पदक अपने नाम कर लिया। भारत को इससे पहले 1980 के मॉस्को ओलंपिक में मेडल मिला था, तब उसने गोल्ड मेडल पर कब्जा किया था।
टोक्यो ओलंपिक में भारत के खाते में एक और मेडल आ सकता है। स्टार गोल्फर अदिति अशोक ने अपने प्रदर्शन से पदक की आस जगा दी है। अदिति महिलाओं के व्यक्तिगत स्ट्रोक प्ले के तीसरे दौर के बाद दूसरे स्थान पर है। अदिति के पास गोल्ड मेडल जीतने का बेहतरीन मौका है। अगर शनिवार को यानी कि 7 अगस्त को यानी कि कल ये राउंड खेला जाता है तो एक और मेडल पक्का हो जाएगा, जो कि अदिति के नाम होगा, जो सिल्वर मेडल होगा। वहीं अगर फाइनल राउंड पूरा होता है तो गोल्ड मेडल जीतने की भी प्रबल दावेदारी हो सकती है। 23 साल की अदिति अशोक बेंगलुरु की रहने वाली है। अदिति मेडल जीत जाती है तो भारतीय गोल्फ के लिए ऐतिहासिक क्षण होगा। भारत ने अब तक ओलंपिक में गोल्फ में मेडल नहीं जीता है। 5 साल पहले तक अदिति अशोक गोल्फ के दिग्गजों के बीच अपना समय बिताते दिखती थी। रियो ओलंपिक 2016 में वो महिला गोल्फ प्रतियोगिता में सबसे कम उम्र की प्रतियोगी थी। अब समय बदल चुका है और वो टोक्यो ओलंपिक में मेडल जीतने की ओर है। अदिति ने कहा, रियो ओलंपिक में हिस्सा लेने से मुझे अनुभव मिला। ओलंपिक विलेज में रहना और एथलीटों को देखना शानदार अनुभव था। इस ओलंपिक में मुझे लगता है कि मैं अच्छा फिनिश करूंगी, मैं मेडल जीतने की कोशिश करूंगी। ये सिर्फ चौथा मौका है जो ओलंपिक में गोल्फ खेला जा रहा है। महिला वर्ग के गोल्फ मुकाबले बुधवार को कामुसुगेसी की कंट्री क्लब में शुरू हुए। पहले दिन स्वीडन की मेडलिन स्टॉर्म ने 66 का कार्ड खेला और पहले नंबर पर रही। अदिति अशोक ने पहले दिन 4 अंडर 67 का कार्ड खेला। वो पहले दिन के बाद अमेरिका की नेली कार्डो संयुक्त रूप से दूसरे नंबर पर थी। 23 साल की अदिति अशोक ने गुरुवार को दूसरे राउंड में और बेहतर प्रदर्शन किया। उन्होंने 5 बॉडी लगाते हुए 66 का कार्ड खेला, लेकिन वो दुनिया की नंबर 1 गोल्फर नेली कार्डो से पिछड़ गई। और खेल जगत की खबरों में फिलहाल के इतना ही। कल फिर लौटेंगे तमाम खेल जगत से जुड़ी खबरों के साथ। तब तक आप बने रहिए News World India के साथ।